Hello students, कैसे हैं आप? आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं और ये हमारा टॉपिक होगा MECHANISM OF HORMONE ACTION। इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि हार्मोन्स अपना एक्शन किस तरह से करते हैं। हम जानते हैं कि डिफरेंट एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो होती हैं वो सिक्रेट करती हैं हार्मोन्स, और ये हार्मोन्स जो होते हैं वो हमेशा वर्क करते हैं किसकी तरह? केमिकल मैसेंजर की तरह। ये हम चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़ चुके हैं कि hormones always act like chemical messenger, और ये केमिकल मैसेंजर्स जो हैं, ये chemical messenger actually primary messenger हैं। कैसे मैसेंजर हैं बच्चों? Primary messenger. Primary messenger का मतलब सबसे पहले सेल तक किसी एक्शन को करने के लिए मैसेज जो लेकर जाता है वो है कौन? हमारे हार्मोन्स। हार्मोन ही सेल तक वर्क करने के लिए मैसेज को लेकर सबसे पहले जा रहे हैं, उसके बाद सेल के अंदर आगे मैकेनिज्म हो रहे हैं, वो डिफरेंट मैकेनिज्म डिफरेंट हैं जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले hormones are chemical messenger, they are also work as a primary messenger, ठीक है। और इसके अलावा हम बात करते हैं कि hormones are secreted by endocrine glands, and you know that endocrine glands are ductless glands. कैसी होंगी? डक्टलेस ग्लैंड होंगी। ऐसी ग्लैंड जिनके पास डक्ट प्रेजेंट होगी या नहीं होगी? नहीं होगी। डक्टलेस ग्लैंड है and these gland pour its secretion directly into venous blood. ये सीधे ही अपने सिक्रीशन को कहां डाल देंगी? वीनस ब्लड में। आज हम हार्मोन के बारे में डिटेल में बात नहीं करने वाले हैं। आज हम जिस टॉपिक की बात करने वाले हैं वो है हमारा mechanism of hormone action. Hormone किस तरह से अपना एक्शन शो करता है। अगर MECHANISM OF HORMONE ACTION को हमें समझना है तो सबसे पहले हमें ये बात समझनी होगी कि हार्मोन जो है वो दो वैरायटी के होते हैं। हमें समझना होगा कि हार्मोन जो है वो एक तो होते हैं वाटर सॉल्यूबल और एक होते हैं फैट सॉल्यूबल। वाटर सॉल्यूबल और दूसरे वाले जो होंगे वो क्या होंगे? Fat soluble. Fat soluble hormone जो होंगे वो होते हैं हमारे स्टीरॉयड हार्मोन। स्टेरॉयड हार्मोन जो होते हैं वो फैट सॉल्यूबल होते हैं। इसके अलावा maximum most of the hormones are water soluble. बहुत सारे हार्मोन्स हैं जो हैं water soluble. Most of the hormones are water soluble and steroid hormone, जैसे अगर हम बात कर सकते हैं कि hormone secreted by gonad, sex hormone जो हैं वो स्टेरॉयड नेचर के होते हैं, वो सभी क्या हैं आपके फैट सॉल्यूबल हार्मोन हैं। ये चीज़ बतानी क्यों ज़रूरी है पहले इस सारे टॉपिक से? ये चीज़ बतानी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप सभी को पता है हमारी सेल जो है उसकी सेल मेम्ब्रेन आप पढ़ते हैं fluid mosaic model given by Nicolson and Singer. उन्होंने डिटेल में स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन किया और उन्होंने बताया कि cell membrane is form by double layer of phospholipid, और फॉस्फोलिपिड से बनी हुई सेल मेम्ब्रेन जो है, जो लिपिड से बनी हुई सेल मेम्ब्रेन है, वो लिपिड में सॉल्युबल हार्मोन के लिए इजीली परमिएबल होगी। और ऐसी Cell membrane water soluble hormone के लिए पूरी तरह से परमेबल नहीं होगी। तो फिर हम बात करते हैं क्या हार्मोन जो वाटर सॉल्युबल है क्या वो सेल पर अपना एक्शन नहीं दिखा पाएंगे? वो भी अपना एक्शन दिखाएंगे। और जो फैट सॉल्युबल है वो भी अपना एक्शन दिखाएंगे। हार्मोन को तो काम करना ही है, अगर अपना एक्शन ही ना दिखाए तो फिर ग्लैंड से हार्मोन के सिक्रेट होने का मतलब क्या है? तो बात करते हैं हार्मोन अपना एक्शन कैसे शो करते हैं। याद रखें, हार्मोन हमेशा अपना एक्शन उस सेल पर शो करते हैं जिस सेल पर उस पर्टिकुलर हार्मोन के लिए रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। मतलब किसी सेल पर मिलने वाले रिसेप्टर्स जो होते हैं उस रिसेप्टर के अकॉर्डिंग ही अपना हार्मोन एक्शन शो करते हैं। अगर किसी सेल के पास किसी पर्टिकुलर हार्मोन के लिए रिसेप्टर नहीं है तो वो हार्मोन उस सेल पर कभी एक्शन भी नहीं कर सकता, ठीक है। और याद रखें, अगर रिसेप्टर की बात हमें समझनी है तो सबसे पहले हमें ये बात करनी होगी कि रिसेप्टर जो होते हैं वो मेनली दो तरह के होते हैं। कुछ रिसेप्टर ऐसे होते हैं जो सेल के अंदर होते हैं और कुछ रिसेप्टर ऐसे होते हैं जो सेल के बाहर होते हैं। ऐसे रिसेप्टर जो सेल मेम्ब्रेन पर होते हैं उनको हम बोलेंगे एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर, और जो एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर हैं जो सेल के बाहर हैं, क्या उन्हें मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर नहीं बोल सकते? उन्हें मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर भी कह सकते हैं, ठीक है। और दूसरे रिसेप्टर जो होते हैं जो सेल के अंदर होते हैं उन्हें हम बोलेंगे इंट्रासेलुलर रिसेप्टर। और जो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर है, जो रिसेप्टर सेल के अंदर है, वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर, ऐसे रिसेप्टर जो सेल के अंदर है वो सेल के अंदर साइटोप्लाज्म में भी हो सकता है और न्यूक्लियस में भी हो सकता है। मतलब अगर हम बात करें इन रिसेप्टर को हम दूसरा नाम क्या बोल सकते हैं? Nuclear receptor. तो याद रखें, हमें सेल पर दो तरह के रिसेप्टर देखने को मिलेंगे। ऐसे रिसेप्टर जो सेल मेम्ब्रेन पर होते हैं उनको हम बोलते हैं मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर और extra cellular receptor, while receptor situated in cytoplasm and nucleus called intracellular receptor और न्यूक्लियर रिसेप्टर। अगर ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपको समझ में आएगी तभी हम आगे मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शन को डिटेल में ले पाएंगे। अब इसका मतलब हमें ये बात पता चली कि हार्मोन दो तरह के हैं, वाटर सॉल्युबल, फैट सॉल्युबल, और ये हार्मोन उस सेल पर एक्शन करते हैं जिस सेल पर इन पर्टिकुलर हार्मोन के लिए क्या प्रेजेंट होता है, रिसेप्टर प्रेजेंट होता है। अब बात करते हैं कि रिसेप्टर जो है वो, इसका मतलब हार्मोन जो है वो या तो एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होगा या इंट्रा सेलुलर से बाइंड होगा। अब सिंपल सा कंसेप्ट है बच्चों, अगर कोई हार्मोन किसी सेल पर एक्शन करता है और वो हार्मोन वाटर सॉल्युबल है तो वो सेल मेम्ब्रेन से पास नहीं हो सकता। अगर सेल मेम्ब्रेन से पास नहीं हो सकता और उसे उस सेल पर एक्शन भी करना है तो उसे उस सेल के बाहर मिलने वाले रिसेप्टर से जुड़ना होगा। तो याद रखें, हमेशा हार्मोन किसी रिसेप्टर से जुड़कर ही एक्शन कर सकता है, कभी रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स बिना सेल हार्मोन का एक्शन हो ही नहीं सकता।
Water soluble hormone cell membrane पर मिलने वाले एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होते हैं, जबकि अगर इंट्रासेलुलर रिसेप्टर की बात करें तो फैट सॉल्युबल हार्मोन जो है वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होते हैं। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि फैट सॉल्युबल हार्मोन जो है वो तो सीधा ही सेल में एंटर कर जाते हैं, तो सेल में एंटर करने से कुछ नहीं होगा। अगर हार्मोन को सेल के अंदर एक मैसेंजर की तरह एक्शन करते हुए सेल पर एक्ट करना है तो उसे किसी ना किसी रिसेप्टर से तो जुड़ना ही होगा। फैट सॉल्युबल हार्मोन जो होते हैं वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं और वाटर सॉल्युबल हार्मोन जो होते हैं वो एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं। इसका मतलब हमारे सामने ये बात आ जाती है कि हार्मोन्स जो हैं वो कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं। तो चलिए दोनों का मैकेनिज्म देखते हैं कि एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाउंड होने के बाद सेल का किस तरह से हार्मोन का एक्शन होता है और extra cellular receptor, intracellular receptor दोनों के लिए एक्शन किस तरह से होता है, इसकी बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं mechanism of hormone action by interaction with कौन सा रिसेप्टर, इंट्रासेलुलर रिसेप्टर की बात कर लेते हैं। चलिए बात करते हैं सबसे पहले इंट्रासेलुलर रिसेप्टर। ठीक है, इंट्रासेलुलर रिसेप्टर की हम बात करते हैं। ये रहा हमारा इंट्रासेलुलर रिसेप्टर। देखिए mechanism of hormone action by interaction with intracellular receptor. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं ये है एस्ट्रोजन। अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि फैट सॉल्युबल हार्मोन कौन सा है हमारा, फैट सॉल्युबल हार्मोन जो होते हैं वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होते हैं। फैट सॉल्युबल हार्मोन किससे बाइंड होंगे? Intracellular receptor, bind with nuclear receptor. मैंने अभी आपको दूसरा नाम बताया था, intracellular receptor is also called nuclear receptor. और मैंने बताया था फैट सॉल्युबल हार्मोन, कौन सा हार्मोन फैट सॉल्युबल है? याद रखें फैट सॉल्युबल हार्मोन हमारे सेक्स हार्मोन कैसे हैं? फैट सॉल्युबल हैं क्योंकि वो स्टीरॉयड हार्मोन है। और याद रखें सेक्स हार्मोन की बात करते हैं, जैसे सेक्स हार्मोन में यहाँ पर डायग्राम में भी हमने यही एग्जांपल लिया है और आपकी एनसीईआरटी का भी डायग्राम है ये एस्ट्रोजन। अगर हम एस्ट्रोजन की बात करें तो एस्ट्रोजन जो होता है वो एक सेक्स हार्मोन है, ये एक स्टीरॉयड हार्मोन है। और always hormone act like primary messenger. याद रखें हमेशा हार्मोन जो है वो प्राइमरी मैसेंजर की तरह एक्शन करता है, केमिकल मैसेंजर है एंड प्राइमरी मैसेंजर की तरह भी फंक्शन करेगा। और आप जानते हैं कि ये फैट सॉल्युबल हार्मोन है तो कभी भी cell membrane as a barrier इसके लिए फंक्शन नहीं करेगी, सीधा ये सेल मेम्ब्रेन से पास हो सकता है। लेकिन मैंने अभी आपको क्या बोला था कि कभी भी कोई हार्मोन किसी रिसेप्टर से जुड़े बिना अपना एक्शन नहीं कर सकता। तो अगर ये फैट सॉल्युबल हार्मोन किसी एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड नहीं हो रहा है तो फिर ये कौन से रिसेप्टर से बाइंड होगा? ये बाइंड होगा कौन से से? इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से, जिसको हम और क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर रिसेप्टर। तो देखिए ये एस्ट्रोजन सीधा फैट सॉल्युबल होने की वजह से सेल मेम्ब्रेन से होता हुआ सीधा एंटर कर गया और ये जुड़ जाता है न्यूक्लियस में मिलने वाले रिसेप्टर से। और न्यूक्लियस में मिलने वाले रिसेप्टर से जुड़ेगा तो बनेगा तो क्या, रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स बनेगा, तो वही रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स। और ये रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स बनने से क्या होगा, Formation of receptor hormone complex जो होता है वो फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स सीधे ही नहीं देता, वो एक्चुअली एक्शन करता है जीनोम पर। वो एक्चुअली क्या करवाता है, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन का प्रोसेस करवाता है। ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन के प्रोसेस से आप सभी जानते हैं ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस होगा, mRNA का फॉर्मेशन होगा, और ट्रांसलेशन के प्रोसेस से फाइनली हम क्या बनता है, प्रोटीन। और ये जो प्रोटीन बना है, ये जो प्रोटीन बना है, ये प्रोटीन इस हार्मोन के अकॉर्डिंग ही तो बना है। मतलब इस हार्मोन ने स्टिमुलेट किया जीनोम को for the formation of protein by the process of translation, और ट्रांसलेशन के प्रोसेस से ये जो प्रोटीन बना है, ये प्रोटीन या तो सीधे ही फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स दे देगा, जो हम देख भी सकते हैं डायग्राम में, या तो सीधा ही क्या देगा, फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स देगा, या फिर हम बोल सकते हैं कि ये प्रोटीन जो है वो एंजाइमेटिक हो सकता है, और ये एंजाइमेटिक प्रोटीन जो होगा वो अपना एक्शन शो करेगा, किसी भी रिएक्शन की रेट को इंक्रीज करेगा, कैटालिटिक एक्टिविटी शो करेगा, या टिश्यू की ग्रोथ करवाएगा, डिफरेंशिएशन करेगा। ये फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स या सीधा प्रोटीन दे सकता है, या प्रोटीन एंजाइमेटिक हो तो अपना आगे भी एक्शन कर सकता है। तो याद रखें, फैट सॉल्युबल हार्मोन हमेशा इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं। रिसेप्टर से बाइंड करना बहुत जरूरी है, बिना रिसेप्टर के बाइंड किए कोई हार्मोन अपना एक्शन शो नहीं कर सकता। ठीक है, तो अच्छे से ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। हमने अभी बात की है mechanism of hormone action by interaction with intracellular receptor, also called nuclear receptor. चलिए, अब इसका मतलब जो वाटर सॉल्युबल हार्मोन है वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से तो बाइंड नहीं होगा, वो तो बाइंड होगा कौन से रिसेप्टर से, वो तो बाइंड होगा एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से। तो चलिए उसका कंसेप्ट भी देख लेते हैं। Mechanism of hormone action by interaction with extracellular receptor की बात करते हैं। जैसे हम बात कर लेते हैं यहां पर वाटर सॉल्युबल हार्मोन की, या हम जिस हार्मोन की बात करने वाले हैं वो कौन सा है बच्चों, water soluble hormone. Water soluble hormone जो होंगे, वाटर सॉल्युबल हार्मोन, जैसे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर FSH एक वाटर सॉल्युबल हार्मोन है। Most of the hormones water soluble होते हैं, स्टेरॉइड हार्मोन्स और कुछ हार्मोन्स को छोड़कर। तो वाटर सॉल्युबल हार्मोन जैसे FSH जो है वो बाइंड होगा, बाइंड किससे होगा, बाइंड विद कौन से रिसेप्टर, एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से। कौन से रिसेप्टर से बाइंड हो जाएगा, एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड हो जाएगा। और जब ये एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होगा तो क्या होगा, इस बात को समझते हैं बच्चों। मैकेनिज्म थोड़ा सा अगर हम बात करें, एक लॉन्ग कैस्केड मैकेनिज्म है, लेकिन हम थोड़ा से ब्रीफली याद रखें तो क्या होगा। देखिए, hormone always hormone act like primary messenger, ये मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं, अच्छे से याद रखें। हमेशा हार्मोन एक्शन करता है किसकी तरह, प्राइमरी मैसेंजर की तरह। हार्मोन यहाँ पर अभी हमने जो एग्जांपल लिया था वही है FSH। FSH वाटर सॉल्युबल हार्मोन है। Water soluble hormone cell membrane से सीधे पास नहीं हो सकता, इसलिए अब ये जुड़ेगा रिसेप्टर से। एंड this receptor is कौन सा है बच्चों? ये रिसेप्टर जो है वो कौन सा रिसेप्टर है? एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर है। और ये एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर जो होगा जब इससे बाइंड होगा तो क्या बनेगा? Receptor hormone complex. यहां पर भी तो उसी का फॉर्मेशन होगा, किसका? रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होगा। और रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स या हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स का जब फॉर्मेशन होगा तो यहां पर सेल मेम्ब्रेन में एक लॉन्ग चेन रिएक्शन होगी जो अलग अलग हार्मोन में अलग अलग होगी। And this long chain reaction stimulate the formation of second messenger. किसके फॉर्मेशन को स्टिमुलेट करेगा? सेकंड मैसेंजर के फॉर्मेशन को। सेकंड मैसेंजर का फॉर्मेशन होगा। एंड this second messenger, तभी तो मैं बार बार क्या बोल रहा हूं, प्राइमरी मैसेंजर कौन होता है? हार्मोन। उसकी वजह से साइटोप्लाज्म में सेकेंडरी मैसेंजर बनेगा। क्यों बनेगा? जब प्राइमरी मैसेंजर मतलब हार्मोन एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से बाइंड होता है, हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनता है। ये हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स स्टिमुलेट करता है किसको? Formation of second messenger in cytoplasm. किसमें? साइटोप्लाज्म में। और साइटोप्लाज्म में एक बार सेकंड मैसेंजर बन गया तो ये सेकंड मैसेंजर ही क्या देता है? बायोकेमिकल रेस्पॉन्स, जो आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। क्या देगा? Biochemical response. इसका मतलब ये सेकंड मैसेंजर ही आगे काम करता है और ये बायोकेमिकल रेस्पॉन्स जो लॉन्ग कैस्केड रिएक्शन के फॉर्म में होगा, ये कैस्केड रिएक्शन के एंड में हमें क्या मिल जाएगा? फाइनली एक रेस्पॉन्स मिलेगा। एंड this response कैसा रेस्पॉन्स होगा बच्चों? ये होगा फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स। और इस फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स से सेल अपना एक्शन शो कर देगी, सेल अपना फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स देगी। जैसे एफएसएच क्या करवा सकता है किसी सेल पर जाकर? एफएसएच ओवेरियन फॉलिकल में जाकर ओवेरियन क्या करवा सकता है? ग्रोथ करवा सकता है। तो वो ओवेरियन क्या करवा देगा? ग्रोथ करवा देगा। तो याद रखें ओवेरियन ग्रोथ करवाता है एफएसएच, ये तो एक नॉर्मल मैकेनिज्म है, ठीक है। तो इस तरह से आपका मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शन हमने बात की इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से और कौन से रिसेप्टर से? एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर से, दो जगह बात की हमने। तो चलिए सबसे पहले अब यहां तक की बात होने के बाद हम इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए तो इससे रिलेटेड दो क्वेश्चंस की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, steroid hormone easily pass through the plasma membrane by simple diffusion because they. आप देख सकते हैं लास्ट ईयर पहले पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो स्टेरॉइड हार्मोन इजीली पास हो सकते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाय सिंपल डिफ्यूजन। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमें पता है कि किससे बनी हुई है? लिपिड से बनी हुई है, और लिपिड से बनी हुई प्लाज्मा मेम्ब्रेन लिपिड और उसके डेरिवेटिव के लिए क्या होगी? परमीएबल होगी। इसलिए स्टेरॉइड हार्मोन लिपिड सॉल्युबल होने की वजह से इजीली प्लाज्मा मेम्ब्रेन से क्या हो सकते हैं? पास हो सकते हैं। ये अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी, तो नो डाउट इसका आंसर होना चाहिए लिपिड सॉल्युबल। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन अच्छे से याद रखें। एक बार अगर इस बात को आप याद रख लेंगे तो आपको काफ़ी सिंपल लगेगा, लेकिन अगर आप इसे याद ना रखें तो काफ़ी टिपिकल क्वेश्चन भी बन जाता है ये।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है estrogen and testosterone, both are sex hormones. You know that estrogen present in female and responsible for the secondary sexual characters in female, and testosterone is a male sex hormone responsible for secondary sexual characters in male. Both are steroid hormones, yes, and are most likely to bind. याद है स्टेरॉइड हार्मोन लिपिड सॉल्युबल होते हैं, सीधा प्लाज्मा मेम्ब्रेन से डिफ्यूज होकर सेल में चले जाते हैं, लेकिन बिना रिसेप्टर के जुड़े तो काम हो ही नहीं सकता, इसलिए जुड़ना पड़ेगा या तो साइटोप्लाज्म में मिलने वाले रिसेप्टर से या न्यूक्लियस में मिलने वाले रिसेप्टर से। तो देखते हैं किससे जुड़ता है। साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर बिल्कुल है, मेम्ब्रेन आयन रिसेप्टर बिल्कुल नहीं, ये तो एक्स्ट्रा मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर कौन से थे, extra cellular. Enzyme linked membrane receptor ये भी extra cellular, G protein linked membrane receptor ये भी एक्स्ट्रा सेलुलर। जहां भी मेम्ब्रेन आ गया वो सारे कैसे हो जाएंगे, एक्स्ट्रा सेलुलर। इसका मतलब साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर से जुड़ेंगे एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन, ये दोनों स्टेरॉइड हार्मोन अपना एक्शन करेंगे। इसका भी नो डाउट आंसर होगा फर्स्ट। तो I think आज जो आपको मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शन बताया उससे आपका हार्मोन वाला पोर्शन की हार्मोन अपना किस तरह से एक्शन शो करता है क्लियर हुआ होगा। और नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आते हैं। तब तक बच्चों thank you.